Hello everyone, welcome back to my channel Insight Law. आज हम बात करने वाले हैं Trade Union Act की। लेबर लॉ के अंदर आता है ये सब्जेक्ट, बी एल एल बी में सी सी एस यूनिवर्सिटी में सेवेंथ सेम के अंदर आता है। चलिए बात करते हैं इसके बारे में। पहले ये देख लेते हैं ट्रेड यूनियन क्या है, कहाँ से शब्द आया, क्या आया, क्या नहीं आया, ये देख लेते हैं पहले। अब देखिए, एक ट्रेड यूनियन क्या होती है, वर्कर्स की कमेटी होती है। जो वर्कर होते हैं किसी इंडस्ट्री में जो भी काम कर रहे हैं, उनकी क्या होती है, एक टीम होती है, एक ग्रुप होता है उनका। जैसे कोई पॉलिटिकल पार्टी हो गई, ऐसे ही इनकी टीम होती है ये पूरी की पूरी। सपोज कोई इंटरनेशनल ट्रीटी हो रही है या कोई कॉन्फ्रेंस है, कुछ भी है, तो हम वहाँ पे अपने डिग्नेटरीज को भेजते हैं, अपने डेलीगेट्स को भेजते हैं। हम एक साथ पचास साठ लोग या सौ लोग तो चले नहीं जाते, क्योंकि अगर ऐसे इतने सारे लोग जाएँगे तो बात का कोई सॉल्यूशन नहीं निकल सकता है, कोई काम नहीं हो पाएगा। इसीलिए हमें क्या चाहिए होता है, एक रिप्रेजेंटेटिव चाहिए होता है, जो कि भाई हमारे मन की बात जो हम चाहते हैं वो बात आगे रख सके। अब ऐसे ही एम्प्लॉयर है, सपोज ये लोग किसी अपने बोनस को लेके बात है कि भाई इंडस्ट्री में बहुत टाइम से फैक्ट्री में काम कर रहे हैं और दिवाली आ रही है, बोनस चाहिए दिवाली का, तो ये सारे एक साथ लड़ने तो नहीं जा सकते, बात करने नहीं जा सकते। इसके लिए इन्होंने क्या करा, इन्होंने ट्रेड यूनियन बनाई है। एक ऐसी यूनियन है जो वर्कर्स के राइट्स, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, हर चीज़ का ध्यान रखती है। एम्प्लॉयर से सीधी बात करते कि भाई पचास लोग एक साथ बात करेंगे तो कोई सॉल्यूशन तो निकलना नहीं है बात का। क्या डायरेक्टली हम लोग जो प्रेसिडेंट है, जो लीडर है ट्रेड यूनियन का, वो सीधा जाएगा और बात करेगा और अपना जो भी सॉल्यूशन है वो निकाल के लेकर आएगा। ठीक है, बाकी आगे हम you know in detail section में डेफिनेशंस वगैरह सब देखेंगे। हम ही जानते हैं लेबर लॉ के अंदर बहुत सारी एक्ट्स है। वर्कमैन कंपनसेशन है, मेटर्निटी है, ट्रेड यूनियन है, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट है, प्रोविडेंट फंड है, काफ़ी सारी एक्ट्स आती हैं इसके अंदर। हर एक एक्ट के पीछे, चाहे वो लेबर लॉ से रिलेटेड है, कोई भी एक्ट बनाई अगर लेजिस्लेचर ने, पार्लियामेंट ने, तो उसका कुछ ना कुछ ऑब्जेक्ट होता है, कुछ ना कुछ इंटेंशन होता है उस एक्ट को बनाने का। आप या मैं कोई भी काम करते हैं, उसका कोई इंटेंशन है। आपने शाम का खाना बनाया, क्यों बनाया? भूख लगी, ऑब्जेक्ट था, भूख लग रही है, खाना खाना, पेट भरना है, इसलिए हमने खाना बनाया। तो ऐसे ही लेजिस्लेचर कोई भी काम करता है तो वो किसी ऑब्जेक्ट के साथ करता है। लेबर लॉ में आप जब भी किसी भी एक्ट के बारे में किसी भी आंसर में बता रहे हैं, उस एक्ट का ऑब्जेक्ट लिखना बहुत ज़रूरी है। It is very important कि आप ये बताओ कि ये पर्टिकुलर एक्स वाई जेड जो भी एक्ट है ये किस ऑब्जेक्ट से आई थी। तो हम देख लेते हैं Trade Union Act 1926 का ऑब्जेक्ट क्या है। Trade Union Act 1926 का ऑब्जेक्ट ये है कि ये आपकी ट्रेड यूनियन के रजिस्ट्रेशन की बात करता है। कौन अप्लाई करेगा रजिस्ट्रेशन के लिए, किसको अप्लाई करोगे, कैसे अप्लाई करोगे, क्या प्रूफ होगा कि हाँ रजिस्टर हो गए हो, कैंसलेशन हो सकता है या नहीं हो सकता, ये सारी चीज़ों के बारे में जो रजिस्ट्रेशन के बाद हमें राइट्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मिलेंगी, उसके बारे में हमें एक्ट बताती है। तो इस एक्ट ने हमें क्लियरली सारे तरीके बताए रजिस्ट्रेशन के, ये भी बताया कि भाई एक ट्रेड यूनियन के क्या राइट्स हैं, क्या लाइबिलिटीज रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, और उनके बीच में भी इनके फंड्स होते हैं। कुछ कुछ अपनी सैलरी में से ये लोग पैसा जमा करते हैं एंड then वो उनके फंड्स बनते हैं। तो वो फंड्स इनके आपस के फ़ायदे के लिए, अगर सपोज किसी की बेटी की शादी है, किसी को अपने बेटे को या बेटी को पढ़ाना है तो ज़्यादा पैसे चाहिए, वो बाहर से इंटरेस्ट पे पैसे उठाए, लोन ले, उसकी जगह क्या है ऐसे टाइम पर ट्रेड यूनियन मदद करती है। आप ट्रेड यूनियन से लोग पैसे ले लेते हैं, तो जो इनके फंड्स हैं वो प्रॉपरली यूटिलाइज किए जाते हैं इस तरीके से कि इन सब का फ़ायदा हो सकता है। ठीक है, अब आइए डेफिनेशंस वगैरह कुछ और चीज़ें देख लेते हैं इस एक्ट के बारे में। सेक्शन टू के अंदर एज यूजुअल डेफिनेशंस दी गई हैं। सेक्शन टू ए हमें बताता है एग्जीक्यूटिव के बारे में। बहुत सारी चीज़ें शब्द लिखे हैं, थोड़े से कंफ्यूजिंग शब्द हैं, सेंटेंस का फ्रेम, मीनिंग फ्रेम करने में थोड़ी सी जो है अटपटा सा लगता है, इसीलिए एक सिंपल भाषा में मैंने इसका शब्द जो सेंटेंसेस यहाँ लिखे हैं इनका मैंने मतलब निकाल दिया। In charge of the organisation. Executive कौन होता है? एग्जीक्यूटिव किसी भी कंपनी में वो आदमी है जो किसी ऑर्गेनाइजेशन का किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का इंचार्ज है, वो उसको लीड कर रहा है। <clears throat> एग्जीक्यूटिव मैनेजर्स होते हैं, ठीक है, एग्जीक्यूटिव सेल्समैन होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं। ऐसे ही करके एग्जीक्यूटिव क्या है, ये हो सकता है एक आदमी है, हो सकता है बॉडी है कोई, आप कुछ भी नाम आप इसको दे सकते हो। ये क्या कर रहा है, ट्रेड यूनियन से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं या फिर जो भी उनका मैनेजमेंट है उसको संभालता है, in charge of their organisation. ठीक है, एक होता है ऑफिस बियरर, जो आदमी एक ऑफिस में एक प्रॉपर अथॉरिटी होल्ड करता है, जिसके पास कुछ पावर। देखो एक कंपनी में या एक ऑफिस में काम तो प्यून भी कर रहा है, बट उसके पास कोई अथॉरिटी नहीं है, कोई पावर नहीं है। ऑफिस बेयरर एक ऐसा आदमी है जिसके पास कोई पोजीशन है, जिसके पास कोई अथॉरिटी है, जो कोई काम कर रहा है और उसके भाई वो डिसीजंस ले सकता है, उसके करने ना करने से कुछ ना कुछ फर्क पड़ता है। तो वो आदमी क्या होता है, ऑफिस बेयरर होता है। आगे बढ़ते हैं, ये एक चीज़ और है, सेक्शन टू डी में उसने हमें बताया रजिस्टर्ड ऑफिस। ये ऑफिस उसका नहीं है जिसके यहाँ आप काम कर रहे हो, ये ऑफिस है आपकी ट्रेड यूनियन का। अगर मुझे X Y Z trade union से मिलना है तो मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ बैठते हैं लोग, कहाँ काम करते हैं, क्या है क्या नहीं है, इसके लिए क्या करा गया, एक प्रॉपर रजिस्टर्ड ऑफिस आपको बताना होता है। जब आप एप्लीकेशन देते हो, रजिस्ट्रार को दी जाती है एप्लीकेशन अपनी ट्रेड यूनियन के रजिस्ट्रेशन के लिए, वहाँ पे हमें मेंशन करना पड़ता है कि भैया एक्स वाई जेड जो लोकेशन है वो हमारा रजिस्टर्ड ऑफिस होगा। वो प्रोविजंस हम आगे देखेंगे। ट्रेड यूनियन किस डिस्प्यूट्स से रिलेट करती है या फिर ट्रेड डिस्प्यूट्स क्या होते हैं, सेक्शन टू जी में उसने हमें बताया जब भी कोई भी डिस्प्यूट होगा एक एम्प्लॉयर और वर्कमैन के बीच में, वर्कमैन वर्कमैन के बीच में और एक एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर के बीच में, किस से रिलेटेड, या तो वो एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड होगा, नॉन एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड होगा, भाई सैनिटेशन है नहीं है, किस तरीके से कितने वर्क आवर्स है, इनका कितना रेस्ट है, क्या अगर इन्होंने जो है ओवर टाइम कराया तो तनख्वाह मिलेगी नहीं मिलेगी। इन जब भी कोई भी डिस्प्यूट होगा किससे रिलेटेड, कंडीशन से रिलेटेड या फिर एम्प्लॉयमेंट के से रिलेटेड कोई भी अगर डिस्प्यूट अराइज होता है एम्प्लॉयर वर्कमैन, वर्कमैन वर्कमैन और एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर के बीच में, तो उसे हम ट्रेड डिस्प्यूट कहते हैं। इसे इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट भी कहा जाता है, ठीक है। सेक्शन टू एच ने हमें बताया ट्रेड यूनियन क्या। ट्रेड यूनियन एक कॉम्बिनेशन है, हो सकता है कुछ टाइम पीरियड के लिए हो सकता है, हमेशा के लिए परमानेंट भी हो, जो कि बनाया जाता है ताकि एक workman employer, workman workman employer और एम्प्लॉयर के रिलेशंस को रेगुलेट किया जा सके, आपस में हार्मनी मेंटेन रहे। क्योंकि देखो एम्प्लॉयर के बिना वर्कमैन का घर नहीं चलेगा, वर्कमैन के बिना एम्प्लॉयर का घर नहीं चलेगा। अगर फैक्ट्रियाँ बंद रहेंगी, कोई काम करने वाला नहीं होगा, तो चाहे कितना भी बड़ा बिजनेसमैन है कुछ नहीं खा सकता, ठीक है। तो क्या है कि भाई इनका काम क्या होता है, एक दूसरे के बीच में रिलेशंस मेंटेन करने, एक फेडरेशन चलानी और एक हार्मनी मेंटेन करके रखनी, जिससे कि दोनों का काम भी बनता जाए और एक का भी नुकसान ना हो। I hope यहाँ तक बातें क्लियर हो गई होंगी। अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन हमें बताया गया सेक्शन फोर में रजिस्ट्रेशन क्या करना है। तो अगर एक जगह पर आज मैं एप्लीकेशन देने जा रही हूँ अपनी ट्रेड यूनियन के रजिस्ट्रेशन के लिए, तो जिस ऑफिस के थ्रू मैं रजिस्ट्रेशन के लिए जा रही हूँ या जहाँ पे हमें काम करते हैं और हम चाहते हैं ट्रेड यूनियन बने, वहाँ कम से कम जिस दिन मैं एप्लीकेशन दे रही हूँ सौ लोग minimum, this is the minimum बारह, मैक्सिमम कितने भी हो सकते हैं, minimum at least one hundred man employed होने चाहिए, काम करने चाहिए। उसके लिए हम सबने भी देख लिया सौ लोग हमारे यहाँ काम कर रहे हैं, फाइनली वो बाहर आ गए, अपन ना ट्रेड यूनियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो हम में से कोई भी मिनिमम सात या सात से ज़्यादा लोग जाएँगे, हमने प्रॉपर सिस्टम बताया बनाया हुआ है कि रजिस्ट्रार के पास आपको जाना है, वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अपने ट्रेड यूनियन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो सात मेंबर्स या सात से ज़्यादा लोग जाएँगे, अपना नाम डिटेल्स देंगे, जो भी कंडीशन है उसको सेटिस्फाई करेंगे और उसके बाद क्या कर सकते हैं, अपनी ट्रेड यूनियन के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कंडीशन क्या है, ऐसी जगह से आप आने चाहिए जहाँ पे एटलीस्ट जिस दिन आप एप्लीकेशन दे रहे थे रजिस्ट्रेशन के लिए वन हंड्रेड लोग उस दिन वहाँ क्या थे, उस दिन वन हंड्रेड लोग एम्प्लॉयड थे, उस दिन वन हंड्रेड वहाँ पे एम्प्लॉय थे, उस दिन वहाँ पर काम कर रहे थे, ठीक है। ये सेक्शन फोर ने कहा। सेक्शन फाइव ने बोला कि भैया जो लोग एप्लीकेशन दे रहे हैं रजिस्ट्रार को, उसमें उन लोगों का नाम, उनका ऑक्यूपेशन, उनका एड्रेस होना चाहिए, कहाँ पर काम करेगी ये ट्रेड यूनियन, किसके यहाँ पर सपोज टाटा स्टील की ट्रेड यूनियन है तो वो कहाँ काम करेगी, क्या काम है उनका, जो उनका मालिक है, जो उनका एम्प्लॉयर है वो किस किसके जो है डील करता है, क्या काम करता है, ट्रेड यूनियन का हेड ऑफिस कहाँ होगा, क्या एड्रेस होगा, ट्रेड यूनियन का क्या नाम है, ये सारी की सारी चीज़ें जो है इन्हें एप्लीकेशन में जो है मेंशन करनी होती है। ये चीज़ें बताई गई सेक्शन फाइव में। अगर आप मैं इसमें से किसी भी चीज़ को फॉलो करे बिना और आप अप्लाई कर देते हो रजिस्ट्रेशन के लिए, तो रजिस्ट्रार के पास पूरी पावर है कि वो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर सकता है या मना कर सकता है कि भैया मैं तुम्हारी ट्रेड यूनियन रजिस्टर नहीं करूँगा, ठीक है। जब भी कोई भी ट्रेड यूनियन, इसे छोड़ दीजिए, इट्स नॉट दैट इंपॉर्टेंट, वही बात है जो मैंने आपको पीछे बताई है, ठीक है। Provisions contain in the rules of trade union. अब जब कोई भी एक ऑफिस बना रही हूँ मैं, एक पॉलिटिकल पार्टी बना रही हूँ, मैं कुछ भी बना रही हूँ, मुझे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाऊँगी, कुछ टाइम लिमिट होगी, भाई इतने बजे आएँगे, इतने बजे जाओगे, ऐसे तुम्हारी अटेंडेंस लगनी है, ऐसे होना है, छुट्टी के लिए ये प्रोसेस है, सब कुछ चीज़ें हम बताते हैं। यही चीज़ें ट्रेड यूनियन को भी बतानी होती है। क्या नाम है ट्रेड यूनियन का, किस लिए ट्रेड यूनियन बन रही है, ऑब्जेक्ट क्या है। अगर कल को कोई भी ट्रेड यूनियन से पैसा उठाना चाहता है, फंड्स ले रहा है वो अपने लिए, कैसे है, हम अपनी ट्रेड यूनियन को मेंटेन कैसे रख करेंगे, हम भाई कैसे भी जो है हारमोनी जो हमें मेंटेन करके रखनी है वो कैसे हम हारमोनी मेंटेन करेंगे, क्या हम रिस्पॉन्सिबिलिटीज दे रहे हैं, ये सारी की सारी चीज़ें क्या है आपको अपने ट्रेड यूनियन में प्रिस्क्राइब करानी पड़ती हैं, ठीक है। तो I hope यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा। यहाँ पे अगर ऐसा कोई भी चेंज आ रहा है, सपोज आपकी जो ट्रेड यूनियन का हेड ऑफिस है या नाम है उसमें कोई नया मेंबर ऐड हो रहा है, कोई नया मेंबर भाई उसको आप प्रेसिडेंट बना रहे हो, किसी को क्या कोई पुराना मेंबर छोड़ के चला गया या कोई भी बदलाव हो रहे हैं, तो आपकी ये जिम्मेदारी बनती है कि आप एज सुन एज पॉसिबल अपने रजिस्ट्रार को चेंजेस के बारे में जो है बताओ, ठीक है। The duration of period be the duration of period being not more than three years for which the members of the executive and the office bearers of the trade union shall be elected. ये लोग बदलते रहने चाहिए, इलेक्शंस होने मैंडेटरी हैं, तीन साल से ज़्यादा ये लोग इलेक्शंस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर ट्रेड यूनियन भाई कल को इलीगल काम कर रही है या फिर कैसे कल को डिसॉल्व हो सकती है ट्रेड यूनियन, वो भी इन्हें मेंशन करना होता है कि भैया अगर एक्स वाई जेड सिचुएशन होगी तो हमारी ट्रेड यूनियन हम मानेंगे कि डिसॉल्व हो गई है, यानी कि उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। जब रजिस्ट्रार आपकी सारी डिटेल्स चेक कर लेता है, जितनी भी उसने बताया, नाम, रूल्स, आपके ऑफिस बियरर्स का, ट्रेड यूनियन का हेड ऑफिस, सारी चीज़ें जब वो देख लेता है और वो सेटिस्फाई हो जाता है, तो वो सेक्शन एट के हिसाब से आपको एक सर्टिफिकेट इशू कर देता है रजिस्ट्रेशन का, जो कि सर्टिफिकेट ये दिखाता है कि हाँ एक्स वाई जेड जो ट्रेड यूनियन है ये रजिस्टर हो चुकी है, ठीक है। इनकॉर्पोरेशन ऑफ ट्रेड यूनियन का क्या मतलब है? ट्रेड यूनियन की एक बॉडी है जो रजिस्टर हो जाती है। अब इसके पास क्या होगी? एक कॉमन सील होगी। जैसे कंपनी में हम पढ़ रहे हैं, कंपनी में क्या होता है, कंपनी के इनकॉर्पोरेशन के बाद कंपनी की कॉमन सील हो जाती है।
कंपनी केस कर भी सकती है, अपने ऊपर केस करवा भी सकती है। सेम चीज़ हमारी ट्रेड यूनियन के साथ होती है। ये एक ऐसी कॉरपोरेट बॉडी हो जाती है, यानी कि एक ऐसी रजिस्टर्ड बॉडी हो जाती है, ठीक है, जिसके पास परपेचुअल सक्सेशन भी होता है। वो कोई भी प्रॉपर्टी होल्ड कर सकती है, ठीक है, वो कोई कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है, वो केस फाइल कर भी सकती है और उसके ऊपर केस किया भी जा सकता है, यानी कि उसके खिलाफ में भी केस किया जा सकता है, ठीक है। अब भाई कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन कैसे होगा? अगर आपके रजिस्ट्रार को ऐसा लगता है कि आपने कोई डिटेल कम गलत दी थी और उसको बाद में पता चल गया, तो वो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर सकता है। वो जो हंड्रेड पीपल का बार है वो रिड्यूस हो गया है, आप कोई इलीगल एक्टिविटी कर रहे थे या फिर आप लोगों ने क्या करा है, जो आपने रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे थे अपने ट्रेड यूनियन के, आपने वो फॉलो करने बंद कर दिए हैं। इन सिचुएशंस में रजिस्ट्रार के पास ये पावर होती है कि वो आपका रजिस्ट्रेशन जो है कैंसिल कर सकता है। I hope आपको ट्रेड यूनियन यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। ये पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम के चैनल पे मिल जाएगी, वहाँ पर अपलोडेड। और जो टेलीग्राम आप अगर आपको नहीं मिल रहा है या आप ऑलरेडी हमसे जुड़े हुए नहीं हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम, वो डायरेक्टली आपको डायरेक्ट कर देगा टेलीग्राम के लिए। कोई भी दिक्कत है आप कभी भी कमेंट कर सकते हैं, Instagram या टेलीग्राम मेल, आप कैसे भी हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जो आपको कन्वीनियंट लगे। एंड I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो अगर आप नए हैं चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much and all the best for your exams.